Hey everyone, what's up, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का इस अमेजिंग से वीडियो के अंदर। और इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ बातचीत करने वाला हूं कि ऐसी कौन सी टॉप मिस्टेक्स है जो आपने अवॉइड करना चाहिए अगर आप CA Foundation की प्रिपरेशन कर रहे हो या सीए इंटर की कर रहे हो या सीए फाइनल की कर रहे हो। हो सकता है टाइटल में फाउंडेशन मिले, लेकिन ये सारे लेवल्स के लिए एकदम बढ़िया से एप्लीकेबल है। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हो तो सब्सक्राइब तो करना पड़ेगा ना यार, और वीडियो को लाइक भी करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो चलिए सर, वीडियो को लाइक कीजिए और बढ़िया से शुरू करते हैं इस अमेजिंग से वीडियो में, जहां पे हम लोग जानते हैं कि कौन सी कौन सी ऐसे टॉप मिस्टेक्स है जो हम लोगों ने अवॉइड करना चाहिए अगर मैं सीए एग्जाम्स को प्रिपेयर कर रहा हूं तो, ठीक है ना। चलिए सर, बहुत सारे टॉपिक्स है, बहुत सारे टॉपिक्स तो नहीं है, दस पॉइंट्स है जो मैं आपको बताने वाला हूं। दस पॉइंट बस, दस बस, ठीक है। आओ, पहला, नॉट प्रिपेयरिंग हंड्रेड परसेंट सिलेबस। ऐसी बच्चे नादानी हरकत कर देते हैं बेटा, जहां पे वो लोग है ना पूरे पूरे हंड्रेड परसेंट पॉपुलेशन, पूरे हंड्रेड परसेंट पॉपुलेशन को नहीं पढ़ते हैं। पॉपुलेशन का मतलब होता है सिलेबस, उसमें से सैंपल निकाल के पढ़ पढ़ते हैं बेटा। ऐसा नहीं करना है आपको। आपको क्या करना है, पूरे के पूरे हंड्रेड परसेंट सिलेबस को कवर करके जाना है। जब भी आप आधा अधूरा सिलेबस करके जाते हैं, ये आपके कॉन्फिडेंस को कम करता है, ये आपके कॉन्फिडेंस को तोड़ता है बेटा। तो आपने ऐसी कोई भी हरकत नहीं करना है। अगर आप सफिशिएंटली काफी पहले से प्रिपरेशन चालू कर रहे हो तो पूरी हंड्रेड परसेंट प्रिपरेशन कीजिएगा एंड then फिर उसके बाद एग्जाम के लिए अपीयर करने जाइए। ये आपको अपने आप में बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस देता है, ठीक है। Okay, second point, mugging up rather than understanding. Mugging up का मतलब होता है रट्टा मारना, रट्टाफिकेशन। बहुत सारे लोग फाउंडेशन लेवल पर लॉ को रट्टा मारते हैं, इंटरमीडिएट लेवल पर ऑडिट में रट्टा मारते हैं, लॉ में रट्टा मारते हैं। रट्टा मत मारिए, पहले चीजों को समझिए और उसके बाद जब आप ध्यान रखने की कोशिश करेंगे तो आपको ज्यादा अच्छे से समझेगा। मैं जानता हूं, देखो रट्टा तो आप मतलब सर आपका कहना मैं लर्न भी ना करूं, लर्न तो करना ही पड़ेगा, तभी मैं आंसर को प्रेजेंट कर पाऊंगा, लिख पाऊंगा। लेकिन जब आप अंडरस्टैंडिंग लेंगे ना तो ये मगिंग अप नहीं, अंडरस्टैंडिंग के बाद रिटेंशन आपका काफी अच्छा होगा। तो आपको अंडरस्टैंडिंग बढ़िया लेना है और फिर आप क्या करेंगे, फिर आप पढ़ेंगे। तो हमेशा अपने कंसेप्ट्स को, कंसेप्ट्स ऑन द टॉप, ठीक है ना। तो जबरदस्ती बिना समझे घोचू की तरह धनाधन पढ़े जा रहे, पढ़े जा रहे, पढ़े जा रहे और कुछ समझ नहीं रहे, ऐसा ना करियो बेटा। पहले प्रोविजन को समझो, पहले एग्जाम्पल्स को समझो जिसकी मदद से प्रोविजन समझाया जा रहा है लॉ में, एंड then फिर उसके बाद आप क्या करेंगे, उसको रिटेन करेंगे रिवाइज कर करके। तीसरा पॉइंट देखिए, नॉट डूइंग राइटिंग प्रैक्टिस सबसे बड़ा रीजन है फेलियर का। सबसे मेजरली जो फाउंडेशन का बच्चा फेल होता है ना, इस रीजन के कारण होता है। वो अकाउंट्स और लॉ में राइटिंग प्रैक्टिस ही नहीं करता। उसको लगता है मैं तो भगवान हूं, अपन ही भगवान है, अपने को सब आता, मैं बारहवीं लिख लिया बिना लिखे लिखे तो फाउंडेशन तो कभी भी पास कर सकता ना। आईसीआई होता कौन है मुझे रोकने वाला, आईसीआई ही सब कुछ होता है बेटा।
एक बात ध्यान रखना, ये एनटीए है, एनटीए नहीं है, ये आईसीआई है, जो आपको ऐसे एक साथ सिक्सटी सेवन सत्तर आपको रैंकर्स नहीं मिल जाएंगे राजा। आपको क्या करना पड़ेगा, आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, आपको वो बीस परसेंट में आना है, वो पच्चीस परसेंट में, वो तीस परसेंट जनता में आना है, तो आपको एक्स्ट्रा मेहनत करनी होगी, आपको आपके प्रेजेंटेशन के ऊपर वर्क करना होगा। देखो जब आप शुरुआत में क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे, पहले दस पंद्रह दिन बहुत टफ आपको लगेगा, आपको लगेगा मुझे तो लिखना ही नहीं जम रहा है, लेकिन वो दस पंद्रह दिन कंटिन्यूअस लिखिए, उसके बाद आप देखो क्या कॉन्फिडेंस आता है आपको लिखने में, क्या मजा आता है आपको लिखने में, आप देखते रह जाएंगे, ठीक है ना। Yes, fourth point, not trusting, not trusting one resource. ये सबसे बड़ी नादानी है जो बच्चा फिर से करता है बेटा। ये टेलीग्राम ग्रुप में चले गया, ये पीडीएफ बहुत अच्छी मिल गई, मस्त कलरफुल दे के रखा है, बोले चलो इससे पढ़ूंगा, क्या कर लेगा कलर से बेटा, जब जिंदगी ही बेरंग हो चुकी है तो रंग वाली किताब लेके करेगा क्या। खैर उसके ऊपर नहीं जाएंगे। मैं अगर बात करूं आपके साथ, सुनो देखो, अगर आप आईसीआई के मॉड्यूल से पढ़ रहे हो बहुत अच्छी बात है, आप आईसीआई के मॉड्यूल से नहीं पढ़ रहे हो, जैसे मैं मेरी बात करूंगा, मैं मॉड्यूल देता हूं बच्चों को, वो आईसीआई के आईसीआई से ही एक्सट्रैक्ट करके देता हूं मैं। तो आप अगर उस बुक से पढ़ रहे हो फर्स्ट टाइम तो आपने उसी बुक से पढ़ना है। मैं पहले पढ़ूंगा कहीं से, फिर मैं रिवीजन के लिए कहीं और कि-, किसी पीडीएफ को डाउनलोड करूंगा, फिर मैं तीसरा कहीं और से पढ़ूंगा, चौथा कहीं और से पढ़ूंगा। आप एक पर ट्रस्ट ही नहीं करते, आपको सबका होना है, ऐसा नहीं होता। आप एक के बने रहो, एक आपका बना रहेगा, सम-, मतलब रिसोर्स है ना। तो ऐसे केस में आपको एक ही रिसोर्स पर भरोसा करना है। आईसीआई रिसोर्सेज बेस्ट होते हैं। तो आपने देखा भी होगा, मैं जब भी पढ़ाता हूं ना, हमेशा मैं आईसीआई रिसोर्सेज की मदद से पढ़ाता हूं। ये आपको क्या देता है, ये आपको कॉन्फिडेंस देता है, इस बात का आपको ध्यान रखना होगा। फिर उसके बाद देखो, not doing self study along with the classes. ये एक और बहुत बड़ा प्रॉब्लम है बेटा कि हम लोग क्या नहीं करते, हम लोग है ना सेल्फ स्टडी नहीं करते हैं classes के साथ। आपको देखो, आपसे अगर आप इंटर में हो या आप फाउंडेशन में हो या आप फाइनल में हो, जब आप classes को कर रहे हैं और जब आप उसके साथ सेल्फ स्टडी करते हैं ना, ये अजब लेवल का आपको कॉन्फिडेंस देता है, एकदम गजब लेवल का आपको कॉन्फिडेंस देगा। बट बच्चा है ना ये करता ही नहीं है, उसको क्या करना है, बस टू एक्स पर वीडियो भगा भगा के कैसे तो भी classes को कंप्लीट करना है, फिनिश करना है। ऐसा नहीं करने का। अगर आपको इंटरेस्ट ही नहीं है बेटा तो ऐसे केस के अंदर क्यों फिर पढ़ रहे हैं आप जबरदस्ती? जबरदस्ती पढ़ने वाले काम नहीं करने का। जब शादी नहीं करनी थी तो चैटिंग करके टाइम पास क्यों कर रहे? मतलब जब आपको अच्छे से पढ़ना ही नहीं था तो टू एक्स पे क्यों भगा रहे? जब अच्छे से पढ़ना होगा तब पढ़ो, लेकिन ऐसा भागम भाग मत करो बेटा, ठीक है। इसके अलावा नॉट गिविंग टेस्ट, आपने classes में रेगुलरली टेस्ट देते रहना है, एमटीपीज देते रहना है, इससे आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होते रहेगा। जितने ज्यादा टेस्ट आप देंगे, जितने ज्यादा एमटीपीज।
जैसे मैं देखो, मैं फाउंडेशन लॉ हो, इंटर लॉ हो, मैं रेगुलरली टेस्ट कंडक्ट कराते रहता हूँ। classes में दो दो चैप्टर्स के ऊपर, एक एक चैप्टर्स के ऊपर, यूनिट्स के ऊपर टेस्ट होती है हमारी। उन टेस्ट को देना, एमटीपी जो इंस्टीट्यूट कंडक्ट करती है उनको देना, ये हमारी नैतिक जिम्मेवारी है बेटा, और इसे हमें निभाना ही चाहिए, ठीक है। इसके अलावा not solving RTP MTP PYQ, भैया ये तो आईसीएआई के रिसोर्सेज है, इसको प्लीज सॉल्व कीजिए बेटा, इसको इज्जत दीजिए, क्योंकि इसमें से कई सवाल आपको एज इट इज आपके पेपर पेपर में दिख जाते हैं। देखो फाउंडेशन हो या इंटर हो, तो आप लोगों के लिए मैंने एक क्वेश्चन बैंक बना के रखा हूं जिसके अंदर मैं समअप करके रखता हूं क्वेश्चन एंड आंसर्स को, ठीक है ना। ये क्वेश्चन बैंक आपको I G sir dot in के ऊपर मिल जाएंगी। आप इसको चाहे तो हार्ड कॉपी में बुला सकते हैं, आप इसको चाहिए तो पीडीएफ में सॉफ्ट कॉपी में बुला सकते हैं, जो आपको हमारे app के ऊपर अवेलेबल हो जाता है, that is CA Indresh Gandhi, इस app के ऊपर अवेलेबल हो जाता है, तो आप इसको चेकआउट डेफिनेटली कर सकते हैं। ओके सर, अब देखो क्या, नॉट डूइंग रिविजन्स सबसे बड़ा एक और प्रॉब्लम है, जहां पे आप रिवीजन नहीं करते। एक बार पढ़ने से कुछ नहीं समझता, एक बार पढ़ने से टॉपिक भी नहीं समझता ढंग से, आपको बार बार मल्टीपल रिविजन्स करना होगा। कम से कम जब बच्चा दो से तीन बार रिवीजन करता है तभी वो पास हो सकता है, उसके अलावा वो पास नहीं हो सकता। मैं आपको बता दूं, क्लियर कट कह दूं कि बच्चा पास तभी हो सकता है जब वो मिनिमम दो से तीन बार रिवीजन करता है, ठीक है। ओके, नाइन्थ पॉइंट, अब देखो क्या, for law use short notes. कोई भी थ्योरी सब्जेक्ट के लिए हमेशा आपने शॉर्ट नोट्स बनाना चाहिए। अब शॉर्ट नोट्स के दो तरीके होंगे, एक तो आप अपने मेन मॉड्यूल में इंपॉर्टेंट चीजों को मार्क कर दो, या मैंने फाउंडेशन वालों के लिए चार्ट बुक बना के रखा हूं, इंटर वालों के लिए प्रिपरेशन चल रही है मेरी चार्ट बुक की, फाउंडेशन के लिए चार्ट बुक बना के रखा हूं जहां पे एक सौ चालीस पेजेस के अंदर पूरे लॉ को समराइज कर दिया हूं। खास बात क्या है, ये पूरी की पूरी समरी की जो लैंग्वेज है आपको मॉड्यूल के हिस्से मिल जाएंगी, यानी कि अगर आप मॉड्यूल पढ़ रहे हो और उसके बाद आपको चार्ट बुक को देखते हो तो आपको सारी बातें समझने वाली है, क्योंकि सेम लैंग्वेज में मैंने उसको प्रेजेंट किया हूं। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे भी हार्ड कॉपी और सॉफ्ट कॉपी अवेलेबल है। सॉफ्ट कॉपी यानी कि आपको पीडीएफ मिलता है फोन में देखने के लिए। ये जनरली तब होता है जब एग्जाम को दस पंद्रह दिन है और फिर भी बच्चे को कॉपी चाहिए, लेकिन हार्ड कॉपी आपने बुलाना चाहिए। ये आपको मतलब आपके सामने किताब होती है, आप सोच के देखो एक सौ चालीस पन्नों में पूरा समाप्त हो गया फाउंडेशन का लॉ, कितना मजेदार। ऐसा ही इंटर के लिए भारी बना रहा हूं एकदम, है ना। इसके अलावा देखो टेन पॉइंट, कभी भी खुद पे सेल्फ डाउट मत कीजिए, कभी भी अपनी एबिलिटी के ऊपर सेल्फ डाउट मत कीजिए। आप खुद पे भरोसा नहीं करेंगे तो कौन आपके ऊपर भरोसा करेगा? आप खुद पे भरोसा नहीं करेंगे तो आईसीएआई कैसे भरोसा करेगा? तो मैं जानता हूं कभी कभार आप डीमोटिवेटेड फील करोगे, कभी कभार आपको ऐसा लगेगा मैं ट्रैक ही नहीं है, मैं लॉस्ट हो चुका हूं ट्रैक, मतलब मेरे को गोली नजर नहीं आ रहा है, है ना। मेरे को मैं कभी कभार आपको बुरा भी फील होता होगा कि यार ये मैं क्या कर रहा हूं, मेरे को समझ नहीं आ रहा है, है ना। तो ऐसे केस में मैं आपको एक बात बताऊं, just keep going, some days are bad. ये एक बात का समझ आना, जब भी आपके साथ ऐसा हो इसका अर्थ होता है कि आपको एक ब्रेक की आवश्यकता है।
संडे को हो सके तो सारे लोग ब्रेक लीजिए बेटा। संडे को आधा दिन तीन बजे तक पढ़ने का और तीन बजे के बाद ब्रेक लेने का, ये आपको एक मेंटली रिलीज करता है, फ्री करता है। दोस्तों से मिलिए, घर वालों से बात कीजिए, कुछ खेलने जाइए, क्रिकेट, फुटबॉल, बास्केटबॉल, जो भी आपको लगता है, बैडमिंटन खेलने जाइए, घूमिए, कुछ तो भी कीजिए फिजिकल एक्टिविटी, तब जाके आपको क्या होता है, तब जाके आपको अच्छा फील होता है और आपको डेफिनेटली सर पढ़ने में हेल्प मिलने वाली है इन सारे चीज़ों से। क्या आप इस बात को समझे क्या? होप सो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहो, बहुत अच्छी अच्छी इंसाइट्स आपने इस वीडियो से लिए हो। अब वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना और चैनल को जो लाल वाला सब्सक्राइब बटन नहीं दबाए सब्सक्राइब करो यार, फटाफट सब्सक्राइब करो, है ना। यस सर। अब अगर मैं बात करूं तो देखिए CA Foundation में अगर आपको स्टडी आपने किया, मतलब आपने पढ़ाई किया पर आपको कॉन्फिडेंस नहीं है ना, तो मैं बता दूं मैंने आप लोगों के लिए स्पेशल छब्बीस के रिवीजन वीडियोस लिए। देखो आपको करना कुछ नहीं है, आपको यूट्यूब पे जाना है और स्पेशल छब्बीस फाइव पॉइंट ओ सर्च करना है। आप देखो ये प्लेलिस्ट आपके सामने आ जाएंगी पच्चीस वीडियोस की। इसके अंदर मैंने राइटिंग प्रैक्टिस भी करा है और पूरे एक्ट्स का रिवीजन है और इतना प्यारा रिवीजन है मेरे चार्ट बुक से, आपको मजा आ जाएगा। आप बोलोगे सर क्या मतलब क्या गजब है। सेम चीज इंटर के लिए भी है, अगर इंटर वाला सर्च करेंगे CA inter exam oriented revision by Indresh Gandhi, तो आपको नजर आ जाएंगी पूरी प्लेलिस्ट जिसके अंदर मैंने इसी तरीके से इंटर में भी रिवीजन करवाया हूँ। Fast fast revision, revision fast होता है बेटा, ये आप ये नहीं बोलो रिवीजन इतना फास्ट किया, अरे तो रिवीजन है तो फास्ट ही होगा ना ढोकले, है ना। तो ऐसे केस में रिवीजन जो है बेटा वो फास्ट किया जाता है, ठीक है, ओके, मजा आएगा लेकिन आपको। इसके अलावा अगर आपने पढ़ाई ही नहीं किया है तो आप रेगुलर बैच, अगर आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो तो आप रेगुलर बैच से पढ़िए, नहीं तो आप एग्जाम ओरिएंटेड बैच का फायदा लीजिए। एग्जाम ओरिएंटेड बैच में कम समय में सेशंस कवर्ड है। बस ध्यान रखना एग्जाम ओरिएंटेड बैच में इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के यूनिट वन से लेके सिक्स तक के यूनिट्स यहाँ पे स्पेशल छब्बीस से ही कवर करना पड़ता है और बाकी जो सेशन है वो डिटेल में कवर किए जाते हैं, अच्छा कवरेज होता है उसके अंदर। और रेगुलर में तो पूरा इनडेप्थ कवरेज होता है, वो तो खैर बोलने की बात ही नहीं है। Ultimate C A dot com के ऊपर classes अवेलेबल है। मैं इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपके लिए इंपॉर्टेंट लिंक्स दे दूंगा। क्या क्या इंपॉर्टेंट लिंक, क्वेश्चन बैंक की हार्ड कॉपी आप कैसे परचेस कर सकते हैं, आई जी सर डॉट इन के ऊपर सॉफ्ट कॉपी मिलेंगी, हार्ड कॉपी Ultimate CA पे मिलती है। टेलीग्राम चैनल को जरूर जुड़ जाना, बहुत सारे इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। रेगुलर बैच के लिए, एग्जाम ओरिएंटेड बैच के लिंक, स्पेशल छब्बीस की जो लिंक्स है यूट्यूब की, ये सब शेयर कर दूंगा, मतलब प्लेलिस्ट की और चार्ट बुक जहां पे आपको मिल जाएगा उसके लिंक भी आपके साथ शेयर कर देने वाला हूं। ये पांचों लिंक्स आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिलेंगे, आप जरूर से उसको चेक कीजिए, मजे लीजिए और बढ़िया से पढ़िए बेटा। आपको अच्छे से मेहनत करना है, बढ़िया से मेहनत करना है। देखो अब हमारे जीवन में तीन ऐसे इंस्टेंसेस होते हैं जहां पे हम हमारे मम्मी पापा को बहुत ज्यादा प्राउड फील करवा सकते हैं, और वो तीन इंस्टेंसेस होंगे जब आप फाउंडेशन पास होंगे, जब आप इंटर पास होंगे और जब आप फाइनल पास होंगे। ये तीनों समय ध्यान रखना, ये तीनों समय बेटा वो ऐसे इंस्टेंस होंगे जहां पे आपको मतलब प्राउड फील होगा, आपको ऐसा लगेगा मैं इसी दिन के लिए तो जी रहा था। जो खुशी आप अपने घर वालों के चेहरों पर, जो खुशी आप अपने मम्मी पापा के चेहरों पर देखोगे ना, वो मतलब मैं क्या बताऊँ आपको, वो आप एक्सप्रेस नहीं कर सकते शब्दों में, इतनी बड़ी होने वाली है, ठीक है ना। होप सो वीडियो आपके लिए यूजफुल हो। Thank you so much once again everyone, bye bye everyone, take care everyone, signing off, this is CA Indresh Gandhi.